नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक में कहा कि पूरी दुनिया मानती है कि भारत खुद को संक्रमण से सफलतापूर्वक सुरक्षित रख पाया है, जिसमें राज्यों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। उन्होंने कहा कि आगे रास्ते और सामने आने वाली चुनौतियों को लेकर संतुलित रणनीति बनानी होगी और लागू करनी होगी। हमें सामाजिक दूरी के नियमों का पालन हर हाल में करनी होगी, नहीं तो समस्या बढ़ जाएगी। इस बैठक में मुख्यमंत्रियों ने लॉकडाउन को 17 मई से आगे बढ़ाने का सुझाव दिया। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार अगले दो दिनों तक बारिश होने की संभावना है। बिरसा कृषि अंतर्गत कृषि मौसम एवं पर्यावरण विज्ञान द्वारा किसानों के लिए एडवाइजरी जारी की गई है। विभाग के अध्यक्ष ने बताया कि अगले चार दिनों तक बादल छाए रहने और तेज हवा में बारिश होने की संभावना है। मजदूरों के लिए खुशखबरी, रेलवे ने जारी किया समय सारणी। खबरों के अनुसार रेलवे ने आज 12 मई से ट्रेन सेवा शुरू करने वाली है, जो विशेष ट्रेन नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से चलेगी और डिब्रूगढ़, अगरतला, हावड़ा, पटना, बिलासपुर, रांची, भुवनेश्वर, सिकंदराबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, तिरुवनंतपुरम, मांडर, मुंबई सेंट्रल, अहमदाबाद और जम्मू तवी को जाएगी। सभी यात्रियों को यात्रा के दौरान आरोग्य सेतु ऐप रखना अनिवार्य होगा। यात्रा से 90 मिनट पहले रेलवे स्टेशन पहुंचना होगा। यात्री को चादर, कंबल, खाने पीने खुद लेकर आना होगा। यात्री को किराया के रूप में राजधानी एक्सप्रेस के बराबर किराया देना होगा और रिजर्वेशन सिर्फ सात दिन पहले ही कराया जा सकता है, जो कि वेटिंग टिकट की सुविधा नहीं होगी। झारखंड में आज दो नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जिसमें हिंदपीढ़ी से एक और गिरिडीह से एक हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 160 से बढ़कर एक सौ बासठ हुई, जबकि 78 लोगों को स्वस्थ होने के बाद अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया, जबकि तीन लोगों की मृत्यु हुई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या सत्तर हज़ार सात सौ अड़सठ है, जबकि बाईस हज़ार पाँच सौ उनचास लोग स्वस्थ हुए और बाईस सौ चौरानवे लोगों की मृत्यु हुई। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के दौरान बैठक की, जिसमें अल्प समय के दौरान श्रमिकों को मदद हेतु और मनरेगा मजदूरी एवं श्रम दिवस में बढ़ोतरी, जीएसटी भुगतान, कर प्रणाली में संशोधन कर राज्य की धन संग्रह शक्ति बढ़ाने में मदद, रोजगार एवं लोगों के जीवन बचाने को सर्वोपरि रखने का आग्रह किया। राजधानी के पुलिसकर्मियों और संक्रमण वॉरियर्स पर पुष्प वर्षा। खबरों के अनुसार आज राजधानी रांची के चुटिया में पुलिस ने फ्लैग मार्च किया। इस दौरान अपर चुटिया के नागरिक ने पुलिसकर्मियों और संक्रमण वॉरियर्स पर पुष्प बरसाकर उनका स्वागत किया।
झारखंड के 42 लाख बच्चे दूरदर्शन पर कर रहे हैं पढ़ाई। खबरों के अनुसार स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड ने 42 लाख बच्चों के लिए दूरदर्शन पर कक्षाएँ शुरू कर दी है। स्कूल बंद होने के कारण शिक्षा विभाग ने दूरदर्शन के जरिए बच्चों की पढ़ाई जारी रखने का फैसला किया है। तीन घंटों का प्रसारण दूरदर्शन के माध्यम से सप्ताह में पाँच दिनों के लिए होगी, जो 11 मई से 10 जून 2020 तक कार्यक्रम चलाया जाएगा, जिसका रूटीन इस प्रकार है। प्रतिदिन सुबह 10 बजे से 2 बजे तक कक्षाएँ चलेगी, जिसमें साढ़े दस बजे से ग्यारह बजे तक कक्षा एक से पाँच तक के बच्चों की पढ़ाई और ग्यारह बजे से बारह बजे तक कक्षा छः से नौ तथा ग्यारह के बच्चों की पढ़ाई, जबकि दोपहर एक बजे से दो बजे के बीच दसवीं और बारहवीं की कक्षाएँ चलेगी। दिल्ली से रांची और रांची से दिल्ली आने जाने के लिए ट्रेन शुरू। खबरों के अनुसार रेलवे ने 12 मई से रेल सेवा शुरू कर दिया है। ऐसे में नई दिल्ली से रांची के लिए ट्रेन चलाई जाएगी। दिल्ली से रांची के लिए बुधवार व शनिवार को शाम साढ़े तीन बजे से ट्रेन रवाना होगी और अगले दिन सुबह दस बजे रांची पहुंचेगी। वहीं रांची से दिल्ली के लिए ट्रेन गुरुवार व रविवार को शाम पाँच चालीस में रवाना होगी और अगले दिन सुबह दस पचपन में दिल्ली पहुंचेगी। यात्री को ट्रेन टिकट ऑनलाइन बुक करनी होगी, जो कि राजधानी एक्सप्रेस के किराया के बराबर होगी। राजधानी रांची में मास्क अनिवार्य नहीं तो होगी कार्रवाई। खबरों के अनुसार रांची उपायुक्त राय ने डीटीओ, सीओ, थाना प्रभारियों को निर्देश दिया है कि हर हाल में बाजार, सब्जी मंडी, अनाज मंडी, बैंक शाखाओं, पोस्ट ऑफिस आदि स्थानों में लॉकडाउन के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का कड़ाई से पालन किया जाए। साथ ही यहां आने जाने वाले लोगों में देखा जाए कि वे मास्क या फेस कवर का उपयोग करते हैं या नहीं। दिशा निर्देश में कहा है कि पालन नहीं करने वालों पर कार्रवाई किया जाए। मुख्यमंत्री की बड़ी मां का निधन, अंतिम संस्कार में हुए सम्मिलित। खबरों के अनुसार मुख्यमंत्री Hemant Soren की बड़ी मां का रविवार को निधन हो गया था, जिनका अंतिम संस्कार सोमवार को उनके पैतृक गांव नेमरा गोला प्रखंड में किया गया, जिसमें मुख्यमंत्री Hemant Soren, दिसोम गुरु सहित परिवार के अन्य सदस्य सम्मिलित हुए। इस समय मुख्यमंत्री ने बड़ी मां की अर्थी को कंधा दिया। मुख्यमंत्री कोष में देंगे एक दिन का वेतन सभी रिम्स कर्मी। खबरों के अनुसार संक्रमण से जंग लड़ने में रिम्स के सीनियर और जूनियर डॉक्टर्स के अलावा सभी कर्मचारियों ने भी मदद करने का संकल्प लिया है। सभी कर्मचारियों ने अपना एक दिन का वेतन देने के लिए तैयार हैं। ऐसे में इन सभी को मिलाकर लगभग 50 लाख रुपए जमा होगी, जो मुख्यमंत्री कोष में जमा होगा।
रांची में लॉकडाउन का सख्ती से होगा पालन। खबरों के अनुसार संक्रमण के फैलाव को रोकने के लिए रांची जिला में लॉकडाउन का पालन अब और सख्ती के साथ किया जाएगा। इस संबंध में रांची उपायुक्त राय ने रांची जिला परिवहन पदाधिकारी, सभी अंचल अधिकारी व थाना प्रभारियों को निर्देश जारी किया है। निर्देश में कहा है कि बिना फेस मास्क के घर से बाहर निकलने वालों पर कड़ी कार्रवाई करें, साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का भी कड़ाई से पालन कराए। भाजपा विधायक ढुल्लू महतो ने किया सरेंडर। खबरों के अनुसार बागमारा के भाजपा विधायक ढुल्लू महतो ने सोमवार को नाटकीय घटनाक्रम के बीच न्यायिक दंडाधिकारी की अदालत में सरेंडर कर दिया। अदालत ने उन्हें जेल भेजकर उनके खिलाफ भाजपा की जिला मंत्री रह चुकी एक नेता के यौन शोषण का आरोप लगाया है। रघुवर दास ने मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद योजना शुरू करने की की मांग। खबरों के अनुसार पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने Hemant Soren से मांग की है कि मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद योजना फिर से शुरू की जाए, जिससे किसानों को मदद हो पाए। हम आपको बताते चले कि मुख्यमंत्री कृषि आशीर्वाद योजना के तहत किसानों को पच्चीस हज़ार रुपये तक की राशि प्रदान की जाती थी, जो कि किसानों के खाते में सहयोग के रूप में सीधे भेजी जाती थी। झारखंड में अब एक घंटा में होगी गर्भवती महिला की संक्रमण जांच। खबरों के अनुसार झारखंड स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि सरकार गर्भवती महिलाओं को बेहतर इलाज के लिए संकल्पित है। इस संकट की घड़ी में उन्हें परेशानी का सामना नहीं करना पड़े, इसके लिए हम जरूरी तैयारी कर रहे हैं। गर्भवती महिलाओं को समय पर इलाज की सुविधा मिल सके और उनकी संक्रमण जांच कराई जा सके, इसके लिए राज्य के सदर अस्पतालों में ट्रू नेट मशीन इंस्टॉल किया जा रहा है। इस मशीन की सहायता से केवल एक घंटा में संक्रमण की जांच रिपोर्ट आ जाएगी। चतरा के टीपीसी हार्डकोर नक्सली गिरफ्तार। खबरों के अनुसार इटखोरी पुलिस ने टीपीसी के हार्डकोर नक्सली रंजीत उर्फ वीरेंद्र उर्फ कामेश्वर राणा समेत पांच उग्रवादियों को गिरफ्तार कर लिया है। इस संबंध में एसपी ऋषभ कुमार झा ने इटखोरी थाना में पत्रकारों को जानकारी देते हुए बताया कि सभी की गिरफ्तारी अलग अलग क्षेत्रों से हुई है। जीएसटी रिटर्न में नहीं लगेगा विलंब शुल्क। खबरों के अनुसार जीएसटी और अप्रत्यक्ष कर के अध्यक्ष सीए राजेंद्र कुमार ने कहा है कि संक्रमण के कारण दुनिया ठप हो गई है, कामकाज अपने निर्धारित समय पर नहीं हो रही है। इसके लिए सरकार ने कारोबारियों को जीएसटी रिटर्न फाइल करने में राहत दी है। वित्तीय वर्ष अठारह उन्नीस के लिए जीएसटी ऑडिट और वार्षिक रिटर्न फाइल करने की तारीख बढ़ाकर 30 सितंबर 2020 कर दी गई है। सरकारी स्कूलों में पढ़ेंगे जनप्रतिनिधि व अफसरों के बच्चे। खबरों के अनुसार राज्य शिक्षा व्यवस्था को बेहतर बनाने के लिए शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने चार दिन पहले लोगों से सुझाव मांगे थे। श्री महतो ने फेसबुक पर अपना वीडियो पोस्ट करते हुए कहा था कि सरकार स्कूली बच्चों पर चार हज़ार रुपये महीना खर्च कर रही है, फिर भी बच्चे निजी स्कूल क्यों जाते हैं। इस पर लोगों ने अपना अपना सुझाव दिया, जिसमें कहा गया कि सभी के बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़े, चाहे जनप्रतिनिधि हो या कोई बड़ा अफसर हो।
परिवहन मंत्री ने झारखंड चालक एवं परिवहन सुरक्षा अभियान का किया शुभारंभ। खबरों के अनुसार झारखंड के परिवहन मंत्री चंपई सोरेन ने झारखंड चालक एवं परिवहन सुरक्षा अभियान का शुभारंभ किया। इस दौरान वाहन चालक सुरक्षा मार्गदर्शित का विलोचन करते हुए वाहन चालकों एवं सहयोगियों के बीच संक्रमण सुरक्षा टूल किट का वितरण किया। लातेहार में रेबीज इंजेक्शन नहीं मिलने से युवक की मौत। खबरों के अनुसार स्वास्थ्य विभाग में लापरवाही होने के कारण लातेहार जिला के महुआडांड़ प्रखंड निवासी एक युवक की मौत कुत्ता काटने से हो गई। कुत्ता काटने के बाद समय पर एंटी रेबीज इंजेक्शन नहीं मिल पाया, जिसकी वजह से युवक की मौत हुई। युवक के पिता के अनुसार सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र गए थे, लेकिन केंद्र में स्वास्थ्य कर्मियों ने बताया कि एंटी रेबीज इंजेक्शन नहीं है। झारखंड में जोन के हिसाब से मिलेगी छूट। खबरों के अनुसार झारखंड में लॉकडाउन के दौरान छूट देने पर फैसला नहीं लिया जा सका है। सोमवार को लॉकडाउन की समीक्षा के लिए गठित स्टेट लेवल कमेटी की बैठक में केंद्र सरकार द्वारा लॉकडाउन 3.0 में दी गई छूट को राज्य में लागू करने पर बैठक की गई। मुख्य सचिव की अध्यक्षता में हुए बैठक में वित्त सचिव, गृह सचिव, खाद्य आपूर्ति सचिव आदि सम्मिलित थे। इस बैठक में कुछ पाबंदियों के साथ केंद्र सरकार द्वारा लॉकडाउन में दी गई छूट राज्य में लागू करने पर सहमति बनी है। मुख्यमंत्री के अनुमति के बाद अंतिम निर्णय लिया जाएगा। तेलंगाना में फंसे मजदूरों ने घर वापसी की मांग। खबरों के अनुसार बोकारो जिला के 200 मजदूर जो तेलंगाना में फंसे हुए हैं, राज्य सरकार से घर वापसी की गुहार लगाई है। कई मजदूरों के साथ उनका परिवार भी है। रुपए और राशन के अभाव में उनकी स्थिति लगातार बिगड़ती जा रही है। मजदूरों ने घर वापसी के लिए निबंधन भी कराया है, लेकिन उनको कोई जानकारी नहीं दी जा रही है। ऐसे में मजदूर परेशान हैं। गृह मंत्रालय का आदेश, श्रमिकों को रेलवे ट्रैक और सड़क पर चलने से रोके। खबरों के अनुसार केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सभी राज्य सरकार को लॉकडाउन के दौरान फंसे श्रमिकों को सड़कों और रेल ट्रैकों से पैदल चलने से रोक करने का निर्देश दिया है। केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने पत्र लिखकर कहा है कि श्रमिकों की घर वापसी के लिए विशेष ट्रेन और बसों का परिचालन किया जा रहा है। रांची में सुलभ शौचालय का उपयोग पंद्रह दिन तक फ्री। खबरों के अनुसार रांची के सभी सुलभ शौचालयों को पंद्रह दिनों के लिए फ्री कर दिया गया है। डिप्टी मेयर संजीव ने इसे आम लोगों के लिए फ्री होने की घोषणा की है। सांसद ने आग्रह किया था कि शहर के सभी सुलभ शौचालय को फ्री कर दिया जाए, जिसके बाद डिप्टी मेयर ने सुलभ प्रबंधक को पत्र लिखकर आग्रह किया है कि पंद्रह दिनों तक शौचालय का उपयोग फ्री कर दिया जाए। मजदूरों या यात्रियों के लिए ट्रेन समय सारणी निर्धारित। खबरों के अनुसार पंद्रह जोड़ी ट्रेन आज से आरंभ होने जा रही है। ऐसे में रेलवे ने सभी ट्रेनों का आवागमन का समय निर्धारित किया है, जो इस प्रकार है। नई दिल्ली से रांची के लिए तेरह मई को दोपहर चार बजे से दिल्ली से खुलेगी, जो रांची साढ़े दस बजे पहुंचेगी। जबकि रांची से नई दिल्ली के लिए चौदह मई को रांची से शाम पाँच बजकर दस मिनट में खुलेगी, जो कि दिल्ली दस पचपन में पहुंचेगी।
मुंबई से दिल्ली के लिए 12 मई को शाम पाँच बजे खुलेगी, जो नई दिल्ली आठ बजकर अड़तीस मिनट में पहुंचेगी। हावड़ा से दिल्ली के लिए 12 मई को शाम चार पचास में खुलेगी। पटना से नई दिल्ली के लिए 12 मई को शाम सात बजे खुलेगी। जम्मू तवी से दिल्ली के लिए शाम सात चालीस में खुलेगी। बेंगलुरु से दिल्ली के लिए 12 मई को शाम आठ बजे तथा चेन्नई से 15 मई को शाम चार बजे खुलेगी। वह बेंगलुरु से दिल्ली के लिए 12 मई को शाम आठ बजे तथा चेन्नई से 15 मई को शाम चार बजे खुलेगी, जबकि बिलासपुर से 14 मई को दोपहर दो बजे खुलेगी। शेष ट्रेनों का लिस्ट आप वीडियो को रोक कर देख सकते हैं। जो भी मजदूर झारखंड लौटना चाहते हैं वे दिल्ली से होकर रांची आने वाली ट्रेन जो प्रतिदिन चल रही है आ सकते हैं। ट्रेन टिकट की बुकिंग अवश्य करा ले। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank you.